तो कैसे हो आप लोग, once again welcome to my youtube channel ये मेरी full body workout का part 2 है इस वीडियो में मैं आपको और कुछ exercises बताऊगा जो आपके muscles को train करेंगे part 1 में हमने बात किया था biceps, triceps, chest, shoulder, upper abs और back muscle के बारे में और अगर आपने part 1 को अब तक नहीं देखा, तो उसकी link description में आपको मिल जाएगी और उपर eye button को दबा के भी आप वो वीडियो को देख सकते हैं, जो मैं वीडियो के end में आपको दे दूँगा तो आगे चलते हैं और आते हैं अपने पहली exercise के तरफ, जिसको हम बोलते हैं squats, इसमें अपने पेरो को shoulder width के बराबर रखना होगा और सामने की ओर देखते हुए नीचे white है, इस exercise से आपके thighs का size बहुत ही जल्ली बढ़ता है इस exercise के आपको path set करने है minimum 8-12 repetition की 7, अब आते हैं अपनी दूसरी exercise के तरफ, जिसको हम बोलते हैं lying leg race इस exercise में आपके पेरो को उपर ले जाए, जब पेरो को उपर करे तब सास को बाहर छोड़े और नीचे करते समय सास अंदर ले इस exercise से आपके lower abs बहुत ही अच्छी तरीके से train होते है इस exercise के आपको 3 set करने है minimum 12-15 repetition के 7 और इस exercise को करना बहुत ही ज़रूरी है ये exercise आपके overall body को भी बहुत ही अच्छी तरह से train करती है अब आते हैं अपनी exercise number 3 जिसको हम बोलते हैं Lunges exercise में एक पैर आगे रखते हुए सामने देखते हुए नीचे जुके और दूसरे पैर का घुटना नीचे टच होना चाहिए और इस तरह का posture follow करें जैसा वीडियो में बताया गया है इस exercise के आपको 3 सेट करने है मिनिमम 15 से 16 रेपिटेशन के साथ ये exercise आपके पैरो को shape में लाती है अब आते है अपने exercise नमबर 4 पे इस exercise में आपको कोई भारी सा rod अपने हाथ में लेना होगा अगर आपके पास कोई भारी सा rod ना हो तो कोई भारी सी चीज आप अपने हाथ में लेकर इस exercise को perform करें इस exercise के आपको 8 से 12 रेपिटेशन करने हैं 3 सेट के साथ इस exercise में आपको कैसा posture formula करना होगा ये आप इस वीडियो में देखी सकते है ये exercise आपके forums को बहुत ही अच्छी तरीके से train करते है तो दोस्तो ये थी मेरी आज की वीडियो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो like और subscribe जरूर करें और अगर आपको full body workout part 1 देखना हो तो इस वीडियो के उपर के i button पे click करो और इस वीडियो को देखो